हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मैथ्स बाय Mayank sir में, ऑनलाइन क्लासेस में, मैथ्सोहॉलिक क्लासेस में। इस समय हम लोग Time and Distance के बेसिक्स को और टाइप्स ऑफ क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने Time and Distance के टाइप फर्स्ट को डिस्कस किया था और जो कन्वर्जन ऑफ यूनिट था, और इस वीडियो में हम लोग सेकेंड टाइप ऑफ क्वेश्चन जो Time and Distance का है, क्लाइंबिंग पोल्स हेडिंग के अंदर, उसको हम लोग समझेंगे। ये भी एक मिसलेनियस काइंड ऑफ क्वेश्चन है जो अक्सर पूछा जाता है एग्जामिनेशन में कि एक ग्रीस्ड पोल है, उस पोल के ऊपर कोई एक बंदर है, वो चढ़ने का प्रयास कर रहा है, but he climbs for the first minute to up to some metre and then again in the next minute he slips down. ठीक है, वो पहले मिनट में चढ़ने की कोशिश करता है, कुछ मीटर चढ़ता है और अगले ही मिनट में वो नीचे स्लिप कर जाता है। तो हम लोग आज तीन क्वेश्चन के माध्यम से इसको समझेंगे। तो इसके जो हेडिंग देंगे हम लोग, इसका जो टाइप लिखेंगे वो हम लोग क्लाइंबिंग पोल करेंगे। ठीक है, तो आइए चलते हैं, हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन कह रहा है, a monkey tries to climb a 50 metre long pole. It climbs 5 metre in 1 minute and slips down 2 metre in the next minute. Then in what time will he reach the top? ठीक है, कोई एक बंदर है, वो 50 मीटर ऊंचे किसी एक खंबे पे चढ़ने का प्रयास कर रहा है। जब वो खंबे पे चढ़ता है तो उस वक्त होता क्या है, वो 5 मीटर पहले मिनट में चढ़ता है, यानी उसको 5 मीटर चढ़ने में 1 मिनट लगता है, लेकिन अगले ही मिनट वो स्लिप करके 2 मीटर नीचे चला आता है। तो पूछ रहा है आपसे कि उसको उसके टॉप पे पहुंचने, उस खंबे के ऊपर पहुंचने में कितना समय लगेगा। तो थोड़ा एक फिगर छोटा सा ड्रॉ कर लेते हैं, उससे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे इसको। मान लेते हैं ये पोल है हमारा, ठीक है, दिस इज आवर पोल। ये टोटल पोल की जो लंबाई है, ये क्वेश्चन में दी हुई है कि ये 50 मीटर लॉन्ग टोटल लंबा या ऊंचा ये पोल है। अब इस पे कोई एक बंदर चढ़ने की कोशिश कर रहा है। जब वो चढ़ने की कोशिश कर रहा है तो हो क्या रहा है कि फर्स्ट मिनट में, यानी पहले मिनट में वो क्लाइंब कर रहा है ऊपर, कितना जा रहा है प्लस होके ऊपर चढ़ रहा है वो 5 मीटर। ठीक है, यानी जब 1 मिनट हो रहा है तो 1 मिनट लग रहा है उसको 5 मीटर चढ़ने में, लेकिन अगले ही मिनट में यानी सेकंड 1 मिनट में हो क्या रहा है, वो स्लिप करके नीचे आ जा रहा है। कितना नीचे आ रहा है वो, 2 मीटर। तो टोटली हुआ क्या फाइनली कि वो 2 मिनट में फाइव माइनस टू यानी थ्री मीटर, तीन मीटर चढ़ पा रहा है, ठीक है। दो मिनट लग रहा है उसको तीन मीटर चढ़ने में। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन में देखिए आपसे पूछ रहा है कि उसको इसके टॉप पे पहुंचने में कितना समय लगेगा। जब वो पहला मिनट में चढ़ रहा है तो पाँच मीटर ना, तो जब वो लास्ट में यहाँ पहुँचेगा तो जो पाँच मीटर बचा हुआ रहेगा उस पाँच मीटर में क्या होगा, वो चढ़ के यहाँ टॉप पे आ जाएगा। तो वो उस समय फिर स्लिप नीचे नहीं करेगा क्योंकि वो उस समय टॉप पे आ जाएगा। यानी ये जो चढ़ना ऊपर और स्लिप करने वाला जो प्रोसीजर है वो कितने मीटर तक चलेगा, वो चलेगा आपका यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कि 45 मीटर तक। वो क्या करेगा, पहले मिनट में चढ़ेगा और दूसरे मिनट में नीचे आएगा, फिर अगेन पहले मिनट में चढ़ेगा फिर दूसरे मिनट में नीचे आएगा। लेकिन जब लास्ट वाला जो फाइव मिनट मीटर बचेगा उसमें जब वो ऊपर चढ़ेगा तो फिर स्लिप नहीं करेगा क्योंकि वो टॉप पे पहुंच जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन में हमको ध्यान में ये रखना है कि जो फर्स्ट मिनट में चढ़ने वाला दिया रहता है ना, उतना उसकी टोटल हाइट में से पहले घटा देते हैं, ताकि ये जो स्लिप करने वाला और चढ़ने वाला प्रोसीजर है जो बचा हुआ हाइट है उसमें करेगा। तो ठीक है, यानी अब ये प्रोसीजर कब तक, ये 45 मीटर उसको चढ़ना उतरने वाला प्रोसीजर लगेगा। तो तीन मीटर को हमें 45 मीटर करना है ना, तो इसमें हम क्या करें, इंटू फिफ्टीन कर दें, इंटू फिफ्टीन कर दें। तो ये, और तब अगर इधर इंटू फिफ्टीन किया तो इधर भी हमें क्या करना पड़ेगा, इंटू फिफ्टीन करना पड़ेगा। तो ये आएगा कितना, ये आ जाएगा आपका तीस मिनट और ये कितना हो जाएगा पैंतालीस मीटर आपका ये हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि इस तीस मिनट में वो ये पैंतालीस मीटर अपना चढ़ते उतरते, पाँच मीटर चढ़ते और दो मीटर गिरते हुए नीचे, ये टोटल इसको यहाँ तक पहुँचने में तीस मीटर लगेगा इस पैंतालीस मिनट को चढ़ने में। फिर उसके बाद बच कितना गया, ये पाँच मीटर। तो क्वेश्चन में पहले ही दे दिया कि एक मिनट में क्या करेगा, वो पाँच मीटर चढ़ जाएगा। तो जो अगला एक मिनट और लगेगा उसमें, उसमें ये क्या होगा, पाँच मीटर और चढ़ जाएगा। तो टोटल टाइम कितना हो गया, थर्टी वन मिनट्स हो गया, ठीक है। और इधर टोटल अब कितना हो गया इसका, फिफ्टी मीटर की डिस्टेंस को उसने या हाइट को उसने कवर अप कर लिया। तो उसको पूरा का पूरा ऊपर चढ़ने में, ऊपर जाने में इकतीस मिनट का समय लगेगा इस पचास मीटर को कवर अप करने में, ठीक है ना। कोई कन्फ्यूज़न है इसमें? आप सभी लोग फिर से एक बार देख लीजिए ध्यान से कि एक मिनट में पाँच मीटर चढ़ रहा है और अगले ही मिनट दो मीटर क्या हो रहा है, वो नीचे चला आ रहा है। तो इसका मतलब बेसिकली हो क्या रहा है, जो टोटल दो मिनट का टाइम लग रहा है चढ़ने और उतरने में, उसमें वो तीन मीटर ऊपर चढ़ पा रहा है, ठीक है। तो ये टोटल ये पैंतालीस मीटर तक ये चढ़ने और स्लिप करने वाला काम होगा। तो इस तीन मीटर को हमें पैंतालीस मीटर तक लेके जाना है, तो कितना क्या करेंगे हम, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अगर हम यहाँ फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें लेफ्ट हैंड साइड में भी फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी जब पैंतालीस मीटर तक जाने में इसको तीस मिनट का समय लग जाएगा। और टोटल कितना चढ़ना है, पचास मीटर। तो अगला जो पाँच मीटर बचेगा इसको चढ़ने के लिए वो एक मिनट में उस पाँच मीटर को चढ़ेगा, तो एक मिनट और लगेगा इसको, उस पाँच मीटर को भी चढ़ जाएगा। तो अब टोटल कितना हो जाएगा, 50 मीटर वो चढ़ जाएगा। तो जब ये टोटल 50 मीटर वो चढ़ जाएगा तो समय टोटल तब तक कितना हो जाएगा, 31 मिनट का समय लग जाएगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेकंड क्वेश्चन कह रहा है in a minute a monkey climbs 10 metre and slips down 4 metre in the next minute. यानी पहले मिनट में कोई एक बंदर 10 मीटर चढ़ता है और अगले ही मिनट में वो 4 मीटर नीचे गिर जाता है या सरक जाता है। Thus in what time will it be on the top of a 90 metre high pole. तो एक 90 मीटर ऊंचे खंभे पे वह कितने समय में उसके टॉप पे या शीर्ष पे पहुंच जाएगा। तो अगेन हम यहाँ पे एक ड्रॉ कर लेते हैं फिगर, एक 90 मीटर हाई ये पोल है। ठीक है, 90 मीटर टोटल इसकी हाइट दी हुई है आपको कि ये टोटल 90 मीटर ऊंचा एक पोल है। ठीक है, अब इसमें कंडीशन क्या दिया है कि इसमें भी देखिए पहले फिर वही काम कर लेंगे, जितना वो चढ़ रहा है ना उसको हम पहले माइनस कर लेते हैं, यानी जो पहले मिनट में वो चढ़ रहा है कितना, इन अ मिनट कितना क्लाइंब कर रहा है ये, 10 मीटर क्लाइंब कर रहा है, और इन द सेकेंड मिनट कितना नीचे आ रहा है ये, 4 मीटर नीचे चला आ रहा है। ठीक, तो अगेन वही चीज़ देखेंगे हम, क्या होगा, 2 मिनट में ये, ये चढ़ रहा है तो यानी प्लस हो रहा है, और ये उतर रहा है यानी गिर रहा है तो माइनस हो रहा है, तो कितना हो जा रहा है ये 6 मीटर बेसिकली चढ़ पा रहा है। ठीक है ना, प्लस का आएगा यहाँ, तो 6 मीटर ये चल पा चढ़ पा रहा है। तो यहाँ से 10 मीटर हम क्या करेंगे, इसके में से माइनस कर देंगे, तो बचा कितना, यहाँ बच गया अब ये 80 मीटर। यानी ये चढ़ने का और स्लिप करने का जो इनका ये प्रोसीजर है, ये प्रोसीजर कब तक चलेगा, इस 80 मीटर के आसपास तक ही इसको चलना चाहिए। ये दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है ना, सेकंड क्वेश्चन, इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा, पहले वाले क्वेश्चन से थोड़ा सा अलग है ये। तो अब ये देखिए कि आप 6 के टेबल में हम 80 तो ला नहीं सकते, ठीक है ना, 6 में मल्टीप्लाई करें और 80 आ जाए तो होगा नहीं, 13 से आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, 78, तो नहीं, 80 आना चाहिए या 80 से अबव आना चाहिए। तो हम इसमें कितने का मल्टीप्लाई कर दें, तो हम यहाँ पे अगर हम 14 का मल्टीप्लाई कर देते तो हमको यहाँ भी 14 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्लियर है ना, क्योंकि राइट हैंड साइड में कर रहे हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में भी हमको मल्टीप्लिकेशन करना ही पड़ता है। एल एच एस बराबर आर एच एस होता है, तो वो हम जो हमें एक साइड करेंगे दूसरे साइड हमें वो करना ही करना है। तो यहाँ से कितना आ गया ये, ये आ गया हमारा 28 मिनट, ठीक, और ये बराबर कितना आ गया सिक्स इंटू फोर्टीन यानी 84 मीटर। क्लियर है।
तो अब ये 28 मिनट का जो समय लगा, इस 28 मिनट के समय में ये चौरासी मीटर ऊपर चढ़ जाएगा। लेकिन इसको चढ़ना टोटल कितना था, 90 था। अब देखिए अगर यहाँ पे 10 होता और यहाँ भी हमारे पास 10 बच रहा होता, मतलब 90 में से इनकेस यहाँ अगर 80 आया होता तो 10 बच रहा होता, तो हम यहाँ क्या करते, वन प्लस करते कि एक मिनट और लगेगा और 10 मीटर वो चढ़ जाएगा तो टॉप पे आ जाएगा। लेकिन हुआ क्या, ये 84 चढ़ गया कितने में, 28 में, और एक मिनट, एक मिनट में चढ़ता है कितना है ये 10 मीटर। तो अब बाकी कितना रह गया, 90 में से चौरासी तो चढ़ ही चुका है, तो 6 बच गया ना, 6 बच गया है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। करते क्या है हम, जो चढ़ता है ना, जैसे एक मिनट में 10 मीटर चढ़ा तो 10 को अपॉन में रखेंगे और 6 को हम ऊपर कर देंगे। ये ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, जितना एक पहले मिनट में चढ़ेगा उसको अपॉन में रखेंगे और जो बच जाएगा उसको हम ऊपर रखेंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब ये आगे और सिंप्लीफाई होगा तो इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे। टू से कट करोगे आप, थ्री टाइम्स में ये चला जाएगा, फाइव टाइम्स में आपका ये चला जाएगा, तो ये हो कितना जाएगा, twenty eight three by five minutes. Clear है? तो ये होगा आपका twenty eight three by five minutes आपका आंसर हो जाएगा। इन केस अगर आंसर में आपको ऑप्शन में मिनट और सेकंड में दिया हुआ है तो हमें इसको मिनट और सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ट्वेंटी एट तो मिनट रहेगा ही रहेगा, थ्री बाई फाइव में हम क्या करेंगे, इसमें हम सिक्सटी का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, तो ये ट्वेल्व टाइम्स में फाइव से कटेगा, तो ये आएगा आंसर कितना आपका, twenty eight minutes and thirty six seconds. Okay, तो आपका आंसर हो जाएगा twenty eight minute and thirty six seconds. फिर से एकदम ध्यान से देख लीजिए, अभी क्या था, यहाँ पे 84 मीटर तक का हो गया था, तो लेकिन पहले एक अगला मिनट जब आएगा तो उसमें तो 10 मीटर चढ़ जाएगा, लेकिन अब 10 मीटर तो चढ़ने के लिए बचा ही नहीं ना, बचा सिर्फ कितना, 90 टोटल था, उसमें से 84 ये क्लाइंब कर चुका है, तो 6 ही बच रहा है। तो जब 28 तो ये तो पूरा ले लेंगे, लेकिन जो बच गया, जैसे 6 बच गया, तो पहले मिनट में जितना क्लाइंब करता है ना उसको अपॉन में रख के ऊपर रख देंगे जो बचा हुआ है, जिसको क्लाइंब करना है, तो यही हमारा डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर ये फर्दर सिंप्लीफाई होता है, जैसे यहाँ हो गया तो हम उसको सिंप्लीफाई करेंगे। अगर ऑप्शन 28 थ्री बाई फाइव मिनट में दिया होगा तो ऐसे दिया होगा, अगर मिनट और सेकंड में दिया होगा तो हम उसको कन्वर्ट कर लेंगे, तो 28 मिनट और 36 सेकेंड्स आएगा। ठीक है, चलिए अब पढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पे, जिससे हम इसको समझेंगे, क्लाइंबिंग अ पोल वाले को, लास्ट वाले को समझने की। फिर से एक बार उसको आपको हम समझाएंगे कि ये कैसे करते हैं इसको। तो थर्ड क्वेश्चन कह रहा है a monkey tries to climb a 45 metre high pole. हम यहाँ पे पहले ही इसको ड्रॉ कर लेते हैं, कितना है ये, इसकी हाइट टोटल दिया हुआ है ये पोल है और इस height is given as 45 metre, ठीक है। A monkey tries to climb a 45 meter high pole, it climbs 15 meter in a minute, ठीक है। तो फर्स्ट हमने अभी बताया कि पहले ही मिनट में जो चढ़ता है उसको हम क्या करते हैं, टोटल में से माइनस कर लेंगे, तो जो बचा हुआ रहता है, जैसे यहाँ पे कितना बचा 30 मीटर, क्यों 30 मीटर बचा, क्योंकि टोटल 45 था, उसमें से पहले मिनट में 15 चढ़ रहा है, तो जो पहले चढ़ता है ना उसको हम टोटल में से घटा देंगे। तो, तो ये चढ़ के और गिरने यानी स्लिप करने वाला प्रोसेस यहाँ पे 30 मीटर तक होगा, ठीक है। तो दिया है it climbs 15 minute sorry 15 metre in a minute and slips down 12 metre in another, ठीक। मतलब क्या हो रहा है कि फर्स्ट मिनट में ये चढ़ रहा है कितना, 15 metre, but in the second minute यानी जो अगला एक मिनट आ रहा है उसमें ये 12 मीटर डाउन हो जा रहा है। तो बेसिकली कुल मिला जुला के हो क्या रहा है, जो दो मिनट का समय लग रहा है टोटल, उसमें ये 15 माइनस ट्वेल्व हमको करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये चढ़ रहा है और ये क्या हो रहा है, उतर रहा है, तो कितना हो गया ये 3 मीटर वो क्लाइंब कर रहा है, ठीक है ना, 3 मीटर वो क्लाइंब कर रहा है दो मिनट में। तो अब ये स्लिप करने वाले तक का कितना है प्रोसेस, ये 30 मीटर तक का, यानी इस मीटर को हमें 30 तक लेके जाना है, तो हम क्या करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अगर राइट हैंड साइड में किया है तो लेफ्ट हैंड साइड में भी करना पड़ेगा, तो ये कितना आ जाएगा 20 मिनट में कितना चढ़ेगा, 30 मीटर की इस दूरी को चढ़ते और स्लिप करते हुए कवर अप कर लेगा कितने में, 20 मिनट में। अब बच कितना गया, टोटल 45 था, उसमें से 30 कवर अप हो गया, तो अब अगले मिनट में ये 15 कवर कर लेगा, क्योंकि यहाँ पूरा का पूरा वैल्यू आ जा रहा है, तो हमें यहाँ पे डिवाइड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे ही अगला एक मिनट आएगा, क्वेश्चन में पहले ही बोल दिया था कि एक मिनट में वो 15 मीटर को क्लाइंब अप कर जाएगा, तो टोटल यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये 21 मिनट आ जाएगा। 21 मिनट में ये टोटल यहाँ पे वैल्यू इसकी मीटर में कितनी आ गई, 45 metre. That it means it will cover up और reaches the top of the pole in the 21 minutes if the pole is 45 meter high, ठीक है। तो ये था एक मिसलेनियस क्वेश्चन में से, जिसको types of question climbing a pole के हेडिंग के अंदर में मैंने रखा है, ताकि अगर आपको अलग से भी समझना हो तो आप खाली इस एक टॉपिक को समझ सकें इस वीडियो के थ्रू। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का ये सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन था टाइम एंड डिस्टेंस के लिए। अब हम लोग अगले वीडियो में थर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन पे आएंगे। तब तक आप लोग जो पिछले दो टाइप्स और बेसिक दी बताया है मैंने आपको, आप उसकी प्रैक्टिस को करते रहिए। और अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप मेरे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके वो क्वेश्चन भी मुझसे आप पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।